नमस्तुभ्यं श्री शिवाय नमस्तुभ्यं।
श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव। 10 सितंबर से लेकर 25 सितंबर तक श्राद्ध पक्ष रहने वाले हैं। श्राद्ध पक्ष के 16 दिन तक आप अपने घर में यह काम अवश्य करें। यह काम करने से आपके पितृ प्रसन्न होंगे और उनका आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। आपके घर में धन धान्य की कमी नहीं रहेगी। श्राद्ध पक्ष के दौरान जब भी आप भगवान की पूजा करें तो उसके तुरंत बाद अपने पितरों की पूजा भी करें, उनका नाम स्मरण अवश्य लें। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं और आपको आशीर्वाद देते हैं। साथ ही जो महिलाएं हैं वे अपने रसोई घर में जब खाना बनाएं तो खाना बनाने से पहले यानी रोटियां बनाती हैं उस समय आप रोटियां बनाने से पहले दो छोटी-छोटी रोटियां अवश्य बनाएं। एक रोटी आप गाय को खिलाएं, दूसरी रोटी आप कौए को छोटे-छोटे टुकड़े करके खिलाएं। ऐसा करने से पितृ प्रसन्न होते हैं। कहते हैं गाय में 33 करोड़ देवी देवता विराजमान होते हैं, जिनका आशीर्वाद पितृपक्ष के दौरान मिलता है। और ऐसा माना जाता है कि कौए में हमारे पितृ होते हैं, जिनको रोटियां खिलाने से हमें पितरों का आशीर्वाद मिलता है। इसलिए श्राद्ध पक्ष के 16 दिन तक दो रोटियां बनाकर गाय और कौए को अवश्य खिलाएं। उम्मीद है ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, हर हर महादेव।